हेलो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले हैं homemade hand sanitizer जो बहुत ही simple से तरीके से बनता है सिर्फ और सिर्फ आपको दो ingredients चाहिए और यह बहुत ही जबर्दस प्यॉर वाला बनता है जैसा आपको बाहर बजार का मिलता है जो काफी महंगा होता है आप सस्ते दामों में घर पे बना सकते और अपने आपको और family को bacteria और virus से आप बचा सकते हैं तो जली बनाना शुरू करते हैं आदा कप हमें लेना है aloe vera gel जो हमारी हाथों को smoothness के लिए काम आएगा तो आपको market वाला ही लेना है किसी भी brand का ले सकते हैं और जो ज़रूरी ingredient है वो है rubbing alcohol iso profile alcohol जो 99% का है और इसका मेडिकल स्टोर पर जा करके यह ले सकते हैं यह मैंने ले लिया है एक कप तो आधा कभ हमने लिया है aloe vera gel एक कप लिया है rubbing alcohol और यह essential oil यह completely optional है यह सिर्फ और सिर्फ खुश्बू के लिए होता है क्योंकि बच्चों को आप अगर लगा रहे हो तो alcohol की बहुत ही ज्यादा strong smell होती है तो थोड़ा सा हम कोई भी essential oil जो skin friendly हो वह हम इसमें डाल देंगे कुछ drops डाल देंगे और अच्छी तरीके से हम इसे mix कर लेंगे rubbing alcohol friends थोड़ा सा strong होता है उसकी smell बहुत ज्यादा strong होती है और हाथों को भी एक दर dry कर देता है तो इसलिए हमने इसमें डाला है aloe vera का जेल जो आपके हाथों को smoothen करके रखेगा और स्पेशली अगर आपके आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा almond oil ज़रूर डाल ले क्योंकि बच्चों की skin बहुत ही ज्यादा sensitive होती है तो almond oil के कुछ drops आपको डाल देना है और इस तरीके की खाली bottles अगर आपके पास है तो ठीक है नहीं तो यह market में बहुत ह स्टोर करके रख सकते हैं और यह देखे बस एक पंप ले और हातों को अच्छी तरीके से हमें रब कर लेना है फिंगर टिप्स पे जरूर रब करें यह बहुत ही सिंपल सा तरीका है दोस्तों हम घर पे बना सकते हैं जरूर आप इस रेसिपी को ट्राइब कीजिएगा और अगर यह वीडियो आपको हेल्फुल लगे तो जाते से जादा आप इसे शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में लाइक करें मेरी वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करें थाइंक यू फर वाचिंग स्टे कनेक्टेड